अस्सलाम वालेकुम students, F G public school number one boys trust colony Bahawalpur की तरफ से मैं आपका टीचर मोहम्मद आसिम जो है इस वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इस वीडियो में हम class six general science chapter number one से टॉपिक microscope को डिस्कस करेंगे। हम देखेंगे कि microscope क्या है और science lab में ये इंस्ट्रूमेंट्स किस मकसद के लिए इस्तेमाल होता है। आपने बहुत सा डेली लाइफ में बहुत सारे जो हैं चीज़ों के नाम जो हैं सुने होंगे, बैक्टीरिया है, वायरस है, डीएनए है। जैसे आज के दौर के दौर में या आजकल जब आपको स्कूल से छुट्टियाँ हैं तो आपने एक वायरस का नाम जो है सुना होगा, कोरोना वायरस। अब ये जो वायरस है ये एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, एक ऐसा जानदार है जो ज़िंदा है और आपको और मुझे और बहुत सारे लोगों को ये बीमार करता है। सिर्फ ये वायरस नहीं, और भी बहुत सारे ऐसे वायरसेस हैं जिनका आपसे रोज़ाना पाला पड़ता है और किसी भी दिन ये आपको जो है बीमार कर देते हैं। इसी तरह बैक्टीरिया हैं, इनके लिए आप एंटीबायोटिक्स मेडिसिन्स वगैरह खाते हैं तो उनसे बैक्टीरिया वगैरह जो है इनको ख़ात्मा हो जाता है, इनको किल किया जा सकता है। वायरसेस के लिए भी कुछ मेडिसिन्स हैं, नए नए ये ऑर्गेनिजम्स जो हैं आपके सामने आते हैं और मालूम होता है। इसी तरह डीएनए भी एक जो है लाइफ में आपने इसके बारे में भी सुना होगा। एक अहम क्वेश्चन जो हम लोगों के जहन में या आप लोगों के जहन में आता होगा कि क्या हम इन्हें देख सकते हैं? हाँ, हम इन्हें देख सकते हैं। नहीं, हम इन्हें नहीं देख सकते। दोनों चीज़ें जो भी आंसर आपके दिमाग में आए हैं दोनों ही दुरुस्त हैं। हम इन्हें नहीं देख सकते। जो लोग ये कहते हैं वो भी दुरुस्त कहते हैं। क्यों? क्योंकि हम इन्हें आँख की के साथ जो है बगैर किसी इंस्ट्रूमेंट को इस्तेमाल किए हुए नहीं देख सकते। हमें इन्हें देखने के लिए ख़ास तरह के इंस्ट्रूमेंट्स या ऑपरेटर्स की ज़रूरत पड़ती है, जिसको हम microscope कहते हैं। बेटा, microscope की मदद से हम इन्हें देख भी सकते हैं। तो आपने दोनों ने जो सोच जवाब दिया कि नहीं हम इन्हें नहीं देख सकते या हम इन्हें देख सकते हैं, दोनों का जवाब भी दुरुस्त था। माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल और स्कोप कहते हैं टू व्यू। तो microscope का मतलब हुआ कि स्मॉल को व्यू करने के लिए एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट्स जिसकी मदद से हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, वो अजसाम जिनको हम अपनी आँख से नहीं देख सकते, इस ऑपरेटस, इस इंस्ट्रूमेंट की मदद से हम उनको देख सकते हैं। अब इसमें क्या होता है, इसमें मुख्तलिफ लेंस यूज़ होते हैं। अब ये लेंस क्या है, आपकी क्लास में जो लोग ग्लासेस यूज़ करते हैं, आपको मालूम है कि इनका आई साइट का मसला है। कुछ को करीब की चीज़ें और कुछ को दूर की चीज़ें वाज़ेह नज़र नहीं आ रही होती। तो क्या करते हैं ये जो लेंस है ये यूज़ करते हैं। ये जो ग्लासेस यूज़ किए हुए हैं, इनमें ये जो ग्लास की लगा हुआ है ये लेंस है, इसकी मदद से जो ऑब्जेक्ट्स है या जो चीज़ें हैं या जो इमेजेस हैं उनको प्रॉपर जगह पे फोकस करते हैं। मतलब इनके इस्तेमाल से हम चीज़ों को आगे पीछे छोटा बड़ा करके देख सकते होते हैं। तो microscope में यही इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं, यही लेंस यूज़ होते हैं। लेंस की मूवमेंट से हमें क्या हासिल होता है, एक छोटे ऑब्जेक्ट की बहुत बड़ी इमेज जो है हमें हासिल होती है। अब ये बड़ी इमेज जो है ये हम अपनी जो आई है वो इस पे microscope पे लगा के उस चीज़ को अपनी आँख से देख सकते हैं जो आम हालात में हमारी आँख से देखना मुमकिन नहीं हो रहा होता। Microscope का पर्पज़ आप लोगों को समझ आ गया कि ये जो छोटे छोटे टीनी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, जो ज़िंदा अजसाम हैं, इनको कई गुना बड़ा करके ये हमें दिखाता है और हम इसकी जो है इमेज जो है, तस्वीर जो है वो देख सकते हैं। अब आते हैं एनाटॉमी या microscope के पार्ट्स की तरफ। इसके बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, लेकिन हमारे सिलेबस में या आपकी बुक में सिर्फ चार पार्ट्स को ही डिस्कस किया हुआ है। इसी के बारे में ही हम जो है आज के लेक्चर्स को यही तक महदूद रखेंगे। पहला पीस जो है या पहला जो अब पार्ट है वो है eye piece lens. Eye piece मतलब आई और पीस लेंस मतलब कि वो वाला हिस्सा जहां हम अपनी आंख को रखते हैं और यहाँ पे जो लेंस लगा होता है इस का काम ये होता है, ये तस्वीर को, किस तस्वीर को, जो ऑब्जेक्ट लेंस इसको तस्वीर बना के भेजता है, ये उसको और बड़ा करके हमें जो है दिखाता है। लेंस ये टॉप पे होता है और अगर इसके जो नीचे वाले एंड की तरफ आप आएँ, थोड़ा सा आप नीचे आएँ तो यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव लेंस नज़र आएगा। ऑब्जेक्टिव लेंस ये ऑब्जेक्ट के करीब होता है। ऑब्जेक्टिव लेंस के नीचे हम अपना ऑब्जेक्ट रखते हैं और उस ऑब्जेक्ट को जो है ये लेंस उसकी तस्वीर को बड़ा करता है और आई पीस वाला लेंस जो है इस तस्वीर को हमारी आँख के देखने के काबिल मज़ीद बड़ा करके उसके देखने के काबिल बनाता है। इन दोनों लेंस की मूवमेंट से इनको आगे पीछे करके एडजस्ट करके हमें एक तस्वीर या एक ऑब्जेक्ट की वाज़ेह ब्लोर की की हुई तस्वीर नहीं, एक वाज़ेह तस्वीर हमें हासिल होती है जिससे हम उस ऑर्गेनिज़म्स को देख सकते हैं। ये ऑर्गेनिज़म्स कहाँ पड़ा होता है? ये ऑर्गेनिज़म्स, ये स्टेज microscope का जो स्टेज पार्ट है, यहाँ पे हमने इसको रखा हुआ होता है। जो हमारे पास गिलास का एक ब्लॉक होता है, उस पर उस रख के और फिर उसको हम ऑब्जेक्ट लेंस के नीचे लाते हैं और हम जो है देख सकते होते हैं कि जनाब आई पीस में से ये हमें नज़र आ रहा है। तो मतलब स्टेज वो जगह है जिसके ऊपर हम उस ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं और ये ऑब्जेक्टिव लेंस इसके ऊपर होता है, मतलब ऑब्जेक्टिव लेंस के नीचे हम जो है अपने इसको जो है प्लेस करते हैं। कोर्स और फाइन एडजस्टमेंट, ये एक बटन होता है, इसकी मदद से जो ये जो हमारी इमेज है हम इसको वाज़ेह कर सकते होते हैं। जितनी ज़्यादा हम अपनी इमेज को वाज़ेह कर सकेंगे, उसका ब्लोर इफ़ेक्ट मिनिमाइज़ कर सकेंगे, उतनी अच्छी और वाज़ेह हमें इमेज जो है हासिल हो रही होती है। ये हमारा आज का टॉपिक था। उम्मीद करता हूँ कि आपको अब ये टॉपिक समझने में आसानी होगी।